बार ब्रेक टेस्ट इसके करके देखते हैं। This was not good at all. यहाँ पे अब गाड़ी घूम नहीं रही है ना, अनस्टेबल रहती है वो गाड़ी, ठीक है। आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ महिंद्रा की एक लेजेंडरी गाड़ी जो कि X U V seven double O की प्रीडिसेसर यानी X U V five double O. अब इस गाड़ी के बारे में कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ फिगर्स हैं, कुछ नई चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि आपको सुनकर अच्छा लगने वाला है कि इस गाड़ी में ये चीज़ें भी हुई थी। कुछ है चीज़ें गाड़ी के बारे में। दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार इक्कीस तक ये गाड़ी थी, उसके बाद सेवन डबल ओ ने इसे रिप्लेस कर दिया था। अब गाड़ी के बारे में ये जो वेरिएंट है स्पेसिफिकली मैं आपको बता देता हूँ, this is W six automatic basically, लेकिन गाड़ी का जो फ्रंट फेसिया है वो डब्ल्यू इलेवन का है, ओनर ने मॉडिफाई करा रखी है, तो फेसलिफ्ट वाला जो इसका फ्रंट एटलीस्ट जो फेसिया है वो चेंज कराया हुआ है। इन जनरल अगर मैं X U V five double O की बात करूं तो इस गाड़ी के बारे में दो चीज़ें महिंद्रा में पहली बार हुई थी जब महिंद्रा ने इस गाड़ी को लॉन्च किया था। नंबर वन, ये महिंद्रा की तरफ से फर्स्ट मोनोकॉक चेसी वाली गाड़ी थी, यानी कि बॉडी ऑन फ्रेम वाली नहीं है, monocoque chassis like a normal car, and first S U V with the front wheel drive mechanism, ठीक है, इसमें रियर व्हील ड्राइव नहीं है, this is a front wheel drive. अब गाड़ी का मैं बता दूं, दो इंजन ऑप्शंस इस गाड़ी के अंदर आते थे, टू लीटर का diesel engine, two point two litre का diesel plus petrol engine. Let's talk about engine specifications of this car. तो ये गाड़ी में जैसे मैंने बताया कि टू पॉइंट टू लीटर का इंजन आता है जो कि निकालता है hundred and thirty B H P of peak power, और जो टॉर्क है three hundred twenty newton metre. भाई शौकिया बंदे की गाड़ी है तो ये चीज़ का नाम तो मुझे नहीं पता, लेकिन लगा हुआ। और शौकिया मैंने इसलिए बोला, इस गाड़ी में लगभग फॉर्च्यूनर का जो टायर स्पेसिफिकेशन आता है लगभग उस टाइप के हैं, क्योंकि इसमें टू थर्टी फाइव कंपनी की साइड से आता है। फिलहाल गाड़ी के ऑनर ने इसमें डलवाए हुए हैं कॉन्टिनेंटल के two sixty five sixty five R seventeen, heavy modification यहाँ पे करवाई हुई है। आ जाओ पीछे। गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस जो कि कंपनी बताती है टू हंड्रेड एम एम का आता है। बूट स्पेस अगर सेवन मान लो इसकी सीट्स को हम अनफोल्ड कर दें तो लगभग आपको देता है नाइन्टी थ्री लीटर्स का, और fuel tank capacity is around seventy litres. So this was all about, मतलब थोड़ी सी बेसिक चीज़ें गाड़ी के बारे में मैंने बता दी है, लेकिन जैसे मेरा मेनली ड्राइविंग रिव्यू होता है, गाड़ी चलने में कैसी है वो चीज़ की अब हम बात कर लेते हैं। देखो गाड़ी का इंटीरियर ऐसे है, डुअल टोन है, ब्लैक और बेज कलर का है, और X U V five double O जब लॉन्च हुई थी it was a game changer for Mahindra. Scorpio हो गई, बोलेरो, ये थोड़ी बेसिक रफ एंड टफ गाड़ियाँ थी, लेकिन जो एकदम हाईटेक फीचर्स के साथ जो गाड़ी आने लगी थी वो फाइव डबल ओ थी। काफ़ी लोग परेशान भी हो गए, इसमें तो बहुत ज़्यादा फीचर्स हैं, बहुत ज़्यादा सेंसर हैं, कभी कुछ ख़राब हो रहा है, कभी कुछ ख़राब हो रहा है। वो चीज़ों के बारे में तो अब नहीं बता सकते as I am not the owner of this car, लेकिन चलो मैं गाड़ी के इंटीरियर का एक छोटा सा बताता हूँ, फिर ड्राइव पे चलेंगे। नज़दीक आओ। यहाँ पे दो छोटे छोटे मीटर हैं, स्पीडोमीटर है, ये आपका टैकोमीटर है, और ये गाड़ी का स्टीयरिंग जिसके ऊपर थोड़े बहुत बटन, सेंटर कंसोल जो है इसमें बहुत ही ज़्यादा बटन है, ऐसा लग रहा है कि पूरा का पूरा ही जो है सारे हार्डवेयर मतलब इसके बटन दे दिए गए हैं। एंड इसके बारे में एक ये भी फैक्ट है कि ये पहली गाड़ी थी महिंद्रा की जो कि touch screen with inbuilt navigation आई थी, तो ये एक फैक्ट है। और यहाँ पे देखते हैं, ये आप थोड़ा बहुत यहाँ पे सामान रख सकते हो डैशबोर्ड के अंदर। बिल्ड क्वालिटी तो आपको महिंद्रा की पता ही, कुछ बताने की चीज़ें नहीं है। और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा नज़दीक लाके, कम क्लोज है।
यहाँ पे आपको एक टॉर्क कन्वर्टर मिलता है और ऐसी इसकी जो है गियर शिफ्ट होता है। चलो अब हम गाड़ी को चला के आपको चीज़ें बताते हैं। देखो ऐसे कुछ चाबी है गाड़ी की, लॉक अनलॉक का और बूट अनलॉक करने का फीचर है। और महिंद्रा का सिग्नेचर स्टाइल है कि चाबी ऐसे फ्लिप होके निकलती है। चलो let's switch on the car now. Mahindra का ये भी सिग्नेचर ही है भाई। म्यूज़िक ऑफ करेंगे क्योंकि बजने वाला है इसका भी। गाड़ी दो हज़ार सोलह का मॉडल है, ऑलमोस्ट नब्बे हज़ार किलोमीटर्स गाड़ी चल चुकी है। और इसमें ये छोटा सा बटन है, इसको आगे पुश करके और आप ड्राइव में शिफ्ट कर सकते हो, ठीक है। देखो नॉइजी तो है इंजन नो डाउट। अब इस गाड़ी को X U V seven double O ने रिप्लेस किया था and I think it replaced all for the good reasons. अब थोड़ा ऑटोमेटिक वाली नॉइज है, अचानक मान लो मैं हार्ड ड्राइव कर रहा हूँ तो अचानक से पावर डिलीवरी तुरंत तो होगी नहीं, थोड़ा टर्बो का लैग है, फिर थोड़ा बहुत ऑटोमेटिक वाला लैग, तो दोनों मिलके ना ये नॉइज आपको ऐसे लगेगी। बट ये हर गाड़ी में होता है, मान लो जिसमें ये भी ये कॉम्बिनेशन होता है। अब विजिबिलिटी देखो, अगर मैं रोड प्रेजेंस की अगर बात करूँ, मान लो कोई पुरानी वाली लेने की सोच रहा है तो क्या उसको लेनी चाहिए। शोल्डर्स गाड़ी के दोनों आपको दिखाई देंगे, बोनट भी दिखाई देता है। स्कॉर्पियो वाली बात तो आपको नहीं बनेगी, ठीक है, लेकिन ये साइड की जो एजेस हैं ये आपको बहुत ही अच्छी दिखाई देती हैं। और ये बहुत ही स्पेसियस इस गाड़ी का यहाँ पे इंटीरियर है, तो ऐसा नहीं है ऑल्दो मतलब गाड़ी है यार अच्छे खासे साइज की है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। एक ये मैनुअल यहाँ पे I R V M है। चलो हार्ड ड्राइव करते हैं, ब्रेक्स भी चेक करेंगे। अभी तक जितना देख पाया हूँ ठीक है, और ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स के अंदर ये गाड़ी है। चलिए अब देखो मोनोकॉक चैसी है तो स्टेबल तो है हाई स्पीड के ऊपर, क्योंकि बॉडी ऑन फ्रेम में क्या होता है थोड़ा सा अनस्टेबल रहती है वो गाड़ी, ठीक है। पकड़ के बैठना भाई। अभी एक बार ब्रेक टेस्ट इसके करके देखते हैं। नाइन्टी की स्पीड में फिलहाल है X U V five double O braking at ninety. सही है यार, बिल्कुल स्टेबल है और ब्रेकिंग डिस्टेंस भी ठीक है। तो एक बार ट्राई करेंगे कि हंड्रेड एंड टेन के आसपास अगर मैं ब्रेकिंग एक बार इसके करके देख लूँ। Second attempt, अभी हंड्रेड क्रॉस कर चुकी है। X U V five double O braking at hundred and ten. हम्म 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 नहीं भाई अभी तक भी नहीं रुक रही, फुल ब्रेक दबे हुए हैं। This was not good at all. और क्या हुआ कि शुरू में जैसे एकदम पंजा मैंने दबाया ब्रेक पैडल, तब अचानक फील हुआ कि हाँ ब्रेक अब लगे हैं, लेकिन उसके बाद ना तो मेरे को ए बी एस का वो जो धड़ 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 होता है ना ब्रेक पैड्स, मान लो वो चिपक रहा है हट रहा है, वो मेरे को फील ही नहीं हुआ, समझ रहे हो चीज़। तो आराम आराम से रुकी। तो मेरे को ब्रेक्स तो इस गाड़ी के पसंद नहीं आए, all that comes with all four disc brake as I told you earlier. और ये डेड स्टीयरिंग है, देखो यहाँ पे अब गाड़ी घूम नहीं रही है ना बिल्कुल भी, और ये इतना डेड स्टीयरिंग है। और ये ओनर का ऐसा कहना है कि ये हर गाड़ी मान लो X U V five double में और ये शुरू से है, तो ऐसा नहीं है कि भाई पुरानी ली है तो ओनर ने कुछ कर दिया, तो ऐसा तो नहीं है, लेकिन डेड स्टीयरिंग है नो डाउट गाड़ी के अंदर। और ये चीज़ अगर है मान लो प्रोमिनेंट हर वेरिएंट के ऊपर, so this is not good. ठीक है, फिर से देखो देखो गाड़ी नहीं जा रही है कहीं भी, वहीं की वहीं है, और ये डेड स्टीयरिंग है इतना। अगर आप में से कोई ऐसा है जिसके पास फाइव डबल ओ थी, है, रख चुके हो, मेरे को बताना है क्या ये चीज़ सही है, क्या आपकी गाड़ी में भी थी। ठीक है, सस्पेंशन तो अब मान लो महिंद्रा की चीज़ है, एस यू वी भले ही है, मोनोकॉक भले ही है, स्टिल it's comfortable, लेकिन एकदम ख़राब रास्तों पे भी हम नहीं गए हैं। ठीक है। <laughs> गाड़ी तो अच्छी है, रुक जाओ, हाँ भाई आगे मजे। <laughs> स्टेबल है, मतलब स्कॉर्पियो और इन सबसे स्टेबल है क्योंकि मोनोकॉक चेसी है। मेरे को बस ना ये नॉइज इरिटेट करती है गाड़ी में। एन वी एच लेवल अच्छे नहीं है गाड़ी के, विंड नॉइज काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, एक सौ बीस के आसपास है, तो विंड नॉइज ना बहुत ज़्यादा आ रही है साइड से। अब इंजन की साउंड भी है और विंड नॉइज भी है, रोड नॉइज इतनी नहीं है क्योंकि टायर्स की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और काफ़ी टायर नॉइज़ का तो ऐसा रहता है कि भाई रोड पे भी तो डिपेंड करता है ना, तो ये दो नॉइज़ आपको परेशान करती हैं इस गाड़ी में। अब स्टीयरिंग का देख लेते हैं। जो मैंने आपको बताया ना डेड स्टीयरिंग, वो खाली लगभग इसका क्या है कि हाई स्पीड के ऊपर है। यहाँ थोड़ा सा भी अगर मान लो टर्न करते हो थोड़ा सा भी, तो यहाँ पे टर्न ले लेती है, तो आपको कम स्पीड पे वो दिक्कत नहीं आती है। जैसे हाई स्पीड जैसे नाइन्टी हंड्रेड क्रॉस करोगे तब वो दिक्कत आती है, कम स्पीड पे नहीं है। वैसे ब्रेक यहाँ इतनी स्पीड तक तो ठीक ही है। थोड़ा सा सस्पेंशन टेस्ट करते हैं।
सही है भाई। <laughs> लेकिन नॉइज़ थोड़ी बढ़ गई है, घुमा लेते हैं चलो। ठीक है, कुल मिला के स्टीयरिंग कंफर्टेबल है। मैंने जानबूझ के एक दो गड्ढे मारे हैं गाड़ी को, बस एक स्टीयरिंग रोटेशन हम देखेंगे, then will wind up the review. सही है यार, it's good. <laughs> इस मामले में तो ठीक है, बाकी डेड हो जाता है ये। लेकिन मुझे अगर महिंद्रा की कोई गाड़ी लेने को बोला जाए ना, मतलब एक प्रॉपर साइज़ की, तो I will still go with Scorpio. उसकी बॉनेट विजिबिलिटी तो कमाल की है।
So guys this was all about this video. मैं इसे रिव्यू ना कह के टेस्ट ड्राइव इंप्रेशन कह सकता हूँ कि इनिशियली अगर मैं ये गाड़ी चलाता हूँ मुझे चलाने में कैसी लगी। हो सकता है लॉन्ग टर्म में अगर आप कोई इसको गाड़ी को चलाओगे तो हो सकता है जो मैंने पॉजिटिव नेगेटिव्स बताए आपके डिफर कर सकते हैं। मुझे जैसा लगा मैंने बता दिया यार, आप लोग भी बता देना क्या मैंने सही बताया गलत बताया, जो कि ऑलरेडी इस गाड़ी को ऑन करते हैं। और शुभम सांगवान की गाड़ी है, he runs a YouTube channel, do visit, देखो कैसी वीडियोस गाड़ी के बारे में है, किस बारे में है, तो आप लोग उनका चैनल भी ज़रूर विजिट करना। एंड ये वीडियो मुझे ज़रूर बता देना कैसी लगी। Thank you so much for watching this video, bye bye.